नमस्कार, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna और मैं हूं Krishna Nand Singh. पंचायत चुनाव 2021 से संबंधित तिथि की घोषणा हो ही चुकी है, आप इस बात से भली भांति अवगत हैं। अब इस पंचायत चुनाव को सही से संपन्न कराने के लिए जो कर्मी और पदाधिकारी की नियुक्ति की गई है वह भी अंतिम पड़ाव पे है और सभी को इस बात की जानकारी भी हो गई है लगभग कि मेरी ड्यूटी किस रूप में इस पंचायत चुनाव में लगने वाली है। तो आप पिछले चुनाव में देखे होंगे कि एक बूथ पे चार पदाधिकारी की आवश्यकता होती थी, लेकिन इस बार के पंचायत चुनाव में एक बूथ पे छः मतदान कर्मी की आवश्यकता होगी। यह भी समझ रहे हैं आप अच्छी तरह से कि जो पंचायत चुनाव छः पदों के लिए होता है उसमें चार पद के लिए ईवीएम की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की आवश्यकता होगी, और दो पद जो कि सरपंच और पंच का है वह मत पत्र और मत पेटी से उसको संपन्न कराया जाएगा। तो ईवीएम से मुखिया हो गया, वार्ड सदस्य हो गया, उसके बाद समिति और जिला परिषद का मतदान कराया जाएगा और ग्राम कचहरी का जो पद दो है, पंच और सरपंच, उसका मत पेटी की वहाँ पे आवश्यकता होगी चुनाव कराने में। तो आज इस वीडियो के माध्यम से एक एक करके जो भी कर्मी है उसके बारे में चर्चा करेंगे, लेकिन पर्सनली यानी कि प्रॉपरली इस वीडियो में P1 यानी कि पहला मतदान पदाधिकारी का क्या कर्तव्य है, उसका क्या कार्य है, विशेष रूप से इसी के बारे में जानेंगे। उसके बाद फिर अगले वीडियो में P2 के बारे में, फिर P3 के बारे में और अंततः पीठासीन पदाधिकारी के बारे में भी हम लोग उसके कर्तव्य और उसका क्या-क्या वहाँ पे प्रदर्शन रहेगा बूथ पे, उसकी चर्चा करेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय ना गवाते हुए मुद्दे की बात करते हैं। जब मतदाता मतदान कैंपस में प्रवेश करेंगे तो सबसे पहले उनकी मुलाकात, सबसे पहले उनकी भेंट प्रथम मतदान पदाधिकारी से होगी और वहाँ पे जाकर वह मतदाता P1 को एक पर्ची थमाएंगे और उस पर्ची की सहायता से निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति यानी कि वोटर लिस्ट में उसका नाम ढूंढेंगे और नाम ढूंढने के बाद यदि वह मतदाता पुरुष हैं तो वह जो मतदाता के लिए इस प्रकार से रहता है वो वोटर लिस्ट, मतदाता वोटर लिस्ट, तो इसमें इधर फोटो लगा हुआ रहेगा, आप स्पष्ट रूप से इस बात को समझ ही रहे हैं। तो यदि वह पुरुष है मतदाता तो इस, इसमें इस प्रकार से एकल क्रॉस लगा देना है और यदि वह मतदाता महिला है तो इस तरह से एकल क्रॉस लगा करके उसको इस प्रकार से सर्किल भी लगा देना है। इससे क्या फ़ायदा होता है कि जब परसेंटेज निकालने की बारी होगी, कितने मतदाता पुरुष ने वोट दिया, कितने महिला मतदाता ने वोट दिया, इसकी जानकारी हो जाती है स्पष्ट रूप से देखने से ही। यानी कि यदि सिंगल क्रॉस हो, एकल क्रॉस हो तो यह पुरुष को सूचित करेगा, और यदि क्रॉस हो इसके साथ साथ सर्किल भी दिया हुआ रहे तो यह महिला मतदाता को सूचित करता है। और इसके और इस इससे संबंधित एक और भी बातें हम कर लेते हैं कि ज़्यादा सुगमता के लिए आप कागज़ पे इस प्रकार से पुरुष और महिला शाम में ही बना लेंगे या सुबह बहुत सवेरे, और इधर नंबरिंग इस प्रकार से तीन चार पाँच छः सात आठ इस तरह से लगभग 200 तक कर लेना है। और फिर महिला में भी इसी तरह से नंबरिंग कर लेंगे, इसमें भी 200 तक कर लेना है। और यदि हो तो जितना भी उस बूथ पे आ, संख्या है मतदाता की वहाँ तक भी कर लेते हैं तो आपको सुगमता होती है, लेकिन उतना तो वोट पड़ेगा भी नहीं, सिक्सटी सेवेंटी सेवेंटी फाइव यही हाई हो जाता है। तो यदि पुरुष मतदाता वोट करने के लिए आया पहली बार तो इस तरह से इसको एक काट देंगे, यदि महिला आई तो इस तरह से एक काट देंगे। और इसमें सहूलियत होगी कि कितने पुरुष ने दो घंटे के दरमियान में वोटिंग की है और कितने महिला ने वोटिंग की है, तो दो दो घंटे के बाद जो परसेंटेज निकाला जाएगा इसकी सहायता से सुगमता से निकाला जा सकता है। इसके बाद है मतपत्र का प्रभारी। तो मतपत्र पंच और सरपंच का आएगा। यदि ज़्यादा संख्या होती है उम्मीदवारों की तो उसके लिए अलग-अलग दो लिस्ट वोट मतपत्र का आएगा, और यदि कम संख्या होती है उम्मीदवारों की तो हो सकता है कि एक ही मतपत्र में दोनों का, पंच और सरपंच का आ सकता है नाम। तो मतपत्र यही पी वन के पास रहेगा, और इसमें से जो मतपत्र यानी कि राइट साइड की जो लंबी पर्ची होगी, कटिंग करने के बाद, काटने के बाद जो निकलेगी, वह उसके द्वारा मतदाता वोट डालेगा। उसके बाद चिन्हित प्रति पर कार्य, तो चिन्हित प्रति पर कार्य यह हो चुका, और मतपत्र के प्रतिपन्न पर कार्य वह भी हम लोग देख चुके कि जो प्रतिपर्ण होगा लेफ्ट साइड में बचेगी एक छोटी सी, और जो रजिस्टर आएगा मतपत्र वाला उसी में बचते जाएगा, उसी पे सिग्नेचर मतदाता का और इसके साथ साथ उस पे उसका क्रमांक भी लिखते जाना है। तो अब यहाँ पे पांचवा में हम लोग समझते हैं कि दो घंटे पर पोल्ड वोट परसेंटेज, यानी और यह परसेंटेज देना है पी वन को ही।
तो इसका सपोज कीजिए कि दो घंटे की समाप्ति के बाद डाले गए कुल वोटों की संख्या 50 है, तो यह महिला और पुरुष दोनों शामिल है। और उस मतदान केंद्र पे यानी कि उस बूथ पे टोटल वोट की संख्या 400 है। तो परसेंटेज इसका किस प्रकार से निकलेगा इसको समझेंगे। तो हम लोग नॉर्मली क्या करते हैं कि 50 बटे चार सौ यानी कि कुल वोट दो घंटे में कितने डाले गए और कुल वोटों की संख्या को नीचे लिखेंगे, यानी 50 में 400 से भाग देंगे और इसके बाद 100 से गुना करेंगे। तो यह कट गया, फिर 25 दूनी पचास, दो दूनी चार, यानी कि पच्चीस बटे दो प्रतिशत। इसको यदि पॉइंट में लाते हैं तो बारह दशमलव पाँच प्रतिशत दो घंटे में पोल हुआ। तो इस प्रकार से प्रत्येक दो घंटे में जो प्रेजाइडिंग पदाधिकारी है, प्रेजाइडिंग ऑफिसर है, वह दो दो घंटे में पी वन से पूछते रहेगा कि कितना परसेंटेज हो रहा है। इसका यदि संक्षेप में चर्चा कर लें पुनः एक बार फिर से, तो प्रथम मतदान पदाधिकारी पी वन जो होता है वह वह निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति का मालिक होता है। उसके बाद मतपत्र का भी प्रभारी होता है। और यह और एक चर्चा यहाँ पे कर लूँ कि यह जो मतपत्र होगा इसे अभी मतदाता को नहीं देना है, यानी पी वन जो दो मतपत्र है या सिंगल मतपत्र है उसको पी टू के पास हस्तगत कर देगा और पी टू का क्या कार्य है उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आज के इस वीडियो में पी वन के रूप में विशेष रूप से हम लोग चर्चा किए। Thanks for watching, good bye.